हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube study channel study with shipratire पर। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक जो रहेगा, यानी कि आज के वीडियो का हमारा जो मेन टॉपिक रहेगा वो क्या रहेगा, Private banks. हाँ फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे इंडिया के कुछ Private banks के बारे में, उनकी हेडक्वार्टर, टैगलाइन, उनके एस्टेब्लिशमेंट ईयर और उनके मेन हेड के बारे में, है ना, चेयरमैन, एमडी एंड सीईओ। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और फ्रेंड्स उससे पहले ये पब्लिक बैंक्स के वीडियो बना चुकी हूँ after merger, after merger public banks की जो फुल डिटेल है उसका वीडियो बना चुकी हूँ। अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी, आप वहाँ से जाके देख लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं Private banks के बारे में। उससे पहले फ्रेंड्स जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फ्रेंड्स बेल नोटिफिकेशन प्रेस करना ना भूलें, ताकि हम जब भी रिक्रूटमेंट से रिलेटेड या स्टडी से रिलेटेड वीडियो बनाएँ तो उसका नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पे आपको मिल सके। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहला बैंक है, आज हम Private banks के बारे में देखेंगे, है ना फ्रेंड्स। तो सबसे पहले है एच डी एफ सी बैंक, है ना। एच डी एफ सी बैंक का एस्टेब्लिशमेंट ईयर क्या है, अगस्त 1994। ठीक है, एम डी और सी ई ओ कौन है, आदित्य पुरी, है ना, आदित्य पुरी एम डी और सी ई ओ हैं। हेडक्वार्टर कहाँ है एच डी एफ सी का, मुंबई में। और इसकी टैगलाइन क्या है, वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड। ठीक है, अब फ्रेंड्स इसमें ये जो चारों पाँच पॉइंट है ना, ये सारे ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए अच्छे से इसको याद कर लीजिएगा, है ना। चलिए नेक्स्ट बैंक देखते हैं। नेक्स्ट बैंक है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक का एस्टेब्लिशमेंट डेट क्या है, 3 दिसंबर 1993 को इसकी स्थापना हुई थी। एमडी और सीईओ कौन है एक्सिस बैंक के, अमिताभ चौधरी। और चेयरमैन कौन है, श्री राकेश मखीजा। और एक्सिस बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है, मुंबई में। इसकी टैगलाइन क्या है, बढ़ती का नाम ज़िंदगी। ठीक है, एक्सिस बैंक की टैगलाइन क्या है, बढ़ती का नाम ज़िंदगी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आईसीआईसीआई बैंक। ठीक है, सबसे पहले तो फ्रेंड्स आईसीआईसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है, आईसीआईसीआई का फुल फॉर्म है industrial credit and investment corporation of India. ठीक है, आईसीआईसीआई का फुल फॉर्म क्या है, industrial credit and investment corporation of India. इसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, जून 1994 में। इसके एमडी और सीईओ कौन है, संदीप बख्शी। चेयरमैन कौन है, गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, मुंबई में। और टैगलाइन क्या है, हम हैं ना और ख्याल आपका। ठीक है, आईसीआईसीआई की टैगलाइन क्या है, हम हैं ना और ख्याल आपका। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट है आईडीबीआई बैंक। आईडीबीआई बैंक में आईडीबीआई का फुल फॉर्म क्या है? Industrial development bank of India. ठीक है, क्या है full form? Industrial development bank of India. IDBI का एस्टेब्लिशमेंट डेट क्या है? एक जुलाई 1964 को इस्टेब्लिश हुआ था। इसके एमडी और सीईओ कौन है? एमडी कौन होते हैं फ्रेंड्स? मैनेजिंग डायरेक्टर। और सीईओ कौन है? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। ठीक है, तो एमडी और सीईओ कौन है आईडीबीआई के? राकेश शर्मा। और आईडीबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई। और इसकी टैगलाइन क्या है? बैंकिंग फॉर ऑल, आओ सोचे बड़ा और बैंक ऐसा दोस्त जैसा। ये इसकी टैगलाइन है फ्रेंड, है ना? इसकी ये तीन टैगलाइन है, बैंकिंग फॉर ऑल, आओ सोचे बड़ा और बैंक ऐसा दोस्त जैसा। ठीक है, और इसमें प्राइवेट सेक्टर में देखना फ्रेंड्स, अधिकतर बैंक के हेडक्वार्टर मुंबई ही रहते हैं, है ना? कुछ कुछ के ही आपको याद करने पड़ेंगे अलग से, बाकी अधिकतर बैंक्स के मुंबई ही रहते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कोटक महिंद्रा बैंक। कोटक महिंद्रा बैंक का एस्टेब्लिशमेंट डेट है फरवरी 2003। इसके एमडी और सीईओ कौन है? उदय कोटक। और उदय कोटक कोटक बैंक के फाउंडर भी हैं, है ना? कोटक महिंद्रा बैंक के फाउंडर भी हैं उदय कोटक। और अभी हाल में क्या है वो? एमडी और सीईओ कौन? उदय कोटक जी, है ना? उदय कोटक जी का क्या है? फाउंडर भी हैं एम और अभी हैं एमडी और सीईओ कौन से बैंक के? कोटक महिंद्रा बैंक के। और कोटक महिंद्रा बैंक के चेयरमैन कौन है? प्रकाश आप्टे। ठीक है, प्रकाश आप्टे चेयरमैन है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। टैगलाइन क्या है इसकी? दो टैगलाइन है फ्रेंड्स, एक तो लेट्स मेक मनी सिंपल और सेकंड क्या है? अब कोना कोना कोटक। ठीक है, तो ये दो टैगलाइन है, एक तो लेट्स मेक मनी सिंपल और दूसरी क्या है? अब कोना कोना कोटक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बैंक देखते हैं। नेक्स्ट बैंक है येस बैंक। येस बैंक का एस्टेब्लिशमेंट डेट क्या है? 2004। इसके एमडी और सीईओ कौन है? प्रशांत कुमार। हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई। ठीक है, और टैगलाइन क्या है? Experience our expertise. Tagline Yes bank की क्या है? एक्सपीरियंस our expertise. चलिए नेक्स्ट बैंक देखते हैं। नेक्स्ट है बंधन बैंक। बंधन बैंक की एस्टेब्लिशमेंट डेट क्या है? 2001। इसके एमडी और सीईओ कौन है? चंद्रशेखर घोष। चेयरमैन है अनूप कुमार सिन्हा। हेडक्वार्टर है कोलकाता। अब फ्रेंड्स यहाँ देखिए, यहाँ हेडक्वार्टर कोलकाता आ गया। अभी तक हमने आगे जितने बैंक देखे उसके हेडक्वार्टर कहाँ थे? मुंबई। लेकिन अब आ गया कोलकाता, इसलिए कुछ कुछ बैंक के आपको याद रखना पड़ेगा। जैसे बंधन बैंक, बंधन बैंक का हेडक्वार्टर क्या है? कोलकाता।
इसकी टैगलाइन क्या है? आपका भला सबकी भलाई, ठीक है, आपका भला सबकी भलाई बंधन बैंक का टैगलाइन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं धनलक्ष्मी बैंक। धनलक्ष्मी बैंक के स्टैब्लिशमेंट डेट है 14 नवंबर 1927। इसके एमडी और सीईओ कौन है? सुनील गुरबक्सनी। और चेयरमैन कौन है? सजीव कृष्णन। सजीव कृष्णन जी कौन है? चेयरमैन है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? त्रिशूर, त्रिशूर में है। त्रिशूर कहाँ आता है फ्रेंड्स? केरला में। और टैगलाइन क्या है? तन मन धन, है ना, धन लक्ष्मी के टैगलाइन है। धन लक्ष्मी नाम से ही याद कर सकते हैं, तन मन धन, है ना, टैगलाइन में ही नाम आता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है जम्मू कश्मीर बैंक, यानी कि जे एंड के बैंक, है ना, J and K bank, Jammu Kashmir bank. इसकी स्थापना दिवस यानी स्टैब्लिशमेंट डेट कब है? 1 अक्टूबर 1938। एमडी कौन है? मैनेजिंग डायरेक्टर जुबेर इकबाल। इन्हें हाल ही में अपॉइंट किया गया है MD J and K bank का, है ना, जुबेर इकबाल। हेडक्वार्टर कहाँ है? श्रीनगर, है ना, जम्मू कश्मीर बैंक का याद भी रख सकते हैं आसानी से, श्रीनगर। टैगलाइन क्या है? Serving to empower. Serving to empower इसकी टैगलाइन है किसकी? J and K bank, Jammu Kashmir bank की, है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है South Indian bank. South Indian bank के स्टैब्लिशमेंट डेट है 29 जनवरी 1929। इसके एमडी और सीईओ हैं VG Matthew. South Indian bank की बात कर रहे हैं ना, इसके एमडी सीईओ कौन है? वीजी मैथ्यू। चेयरमैन कौन है? सलीम गंगाधरन। हेडक्वार्टर कहाँ है? त्रिशूर, केरला में, ठीक है। और टैगलाइन क्या है? Experience next generation banking. South Indian bank की टैगलाइन क्या है friends? Experience next generation banking, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे कुछ इंडियन प्राइवेट बैंक इम्पॉर्टेंट जो कि Exams में अधिकतर बार पूछे जाते हैं, है ना। तो उम्मीद करती हूँ आपने आखिरी तक वीडियो देखा है, उसके लिए thank you. आपको पसंद ज़रूर आया होगा तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और भी फ्रेंड्स को इस बारे में पता चल सके। और कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। और अगर आप चाहते हैं हम किसी टॉपिक पर वीडियो बनाएं तो वो भी फ्रेंड्स आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, या आपके कोई और सजेशन है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। और जिन भी फ्रेंड्स ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं ऐसे ही अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री महाकाल।